जिस इशू पर हम दोनों आज साथी आज एआईसीसी में आए हैं, वो इशू है जो पिछले दिन ही राहुल जी अमेरिकन ट्रिप पर थे और जो उनकी टिप्पणी थी कुछ वहाँ के सेटल्ड हमारे इंडो अमेरिकन से जो उनकी बातचीत हो रही थी, तो हमें सभी को इस बात की बहुत हैरानी है। वो एक बहुत ही straight forward, honest, upright leader हैं और जो भी उन्होंने बात की वो बेसिक उन्होंने यही बात कही कि कांग्रेस की कंट्रीब्यूशन के क्या है देश की आज़ादी में, उसको आज़ादी को बरकरार रखने में। और क्योंकि अभी ली-, लीडर वो अपोजिशन इलेक्ट हुए थे, तो उन्होंने ये बात कही कि हमारी पार्टी जो है और हमारी सोच जो है वो हिंदुस्तान में सभी रहने वाले, दलित हों, पछड़े हों, बैकवर्ड क्लासेस हों, मिनॉरिटीज़ हों, कोई भी सेक्शन हो, जहां भी कहीं गवर्नमेंट अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन किसी से भी नाजायज़ करेगी, हम उसका साथ देंगे। ये बेसिक बात इतनी थी। और ये बिल्कुल ये जो बात इन्होंने कही और सामने लेकर आए, वो तो एक सिख भाई बैठा हुआ तो उसका नाम पूछा और उन्होंने कहा कि हालात ऐसे बन रहे हैं देश में जहां हर आदमी को लिंग्विस्टिक बेसिस पर, स्टेट्स को, मिनॉरिटीज़ को, ज़ात पात पर टारगेट करने की कोशिश की जा रही है। और मैं ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हमारा जो INDIA ब्लॉक है और विशेष तौर उनका जो रोल है, वो हम सभी उन सभी को सपोर्ट करेंगे। और मैं ये बात यहाँ ये पूछना चाहूँगा अपने बीजेपी के भाइयों से कि आपने ये हर बात, कोई चीज़ आउट ऑफ प्रोपोर्शन छेड़ने की आप कोशिश करते हो। सबसे पहले तो जो राहुल जी ने बात कही, हम उसका स्ट्रांगली समर्थन करते हैं। सारे पंजाब में भारी पैमाने पर उनको इस बात की सपोर्ट मिली, क्योंकि जो भी उन्होंने कहा काफ़ी हद तक उसमें असलियत थी। क्योंकि आप सबसे पहले देखिए कि फार्मर्स जो हैं वो एक धर्म से विश्वास, एक धर्म के नहीं हैं। जो एजिटेशन चली इधर ग्यारह महीने, मैं भी तब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था, और वो एजिटेशन अकेली पंजाब तक कन्फाइन नहीं थी, सारा हरियाणा उसमें इन्वॉल्व था, राजस्थान था, यूपी के बॉर्डर के लोग थे, वेस्टर्न यूपी के थे, दिल्ली के थे, उत्तराखंड, बहुत दूर से साउथ INDIA के भी लोग आ चुके थे, इधर आए हुए थे। मगर आप देखिए कि 11 महीने बीजेपी की गवर्नमेंट ने इतना भी नहीं किया कि बॉर्डर पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने टाइम भी नहीं निकाला कि 10 मिनट जाकर जो किसान भाई देश का पेट पालते हैं उनकी हम जेन्युइन डिमांड्स जो हैं उनकी बात तो सुन लें। और मुझे पता है हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, महीना डेढ़ महीना दो महीने ना लोकसभा चल पाई ना राज्यसभा चल पाई, क्योंकि इन बिल्स पर ये बात करने को भी तैयार नहीं। तो ये बात उन्होंने, और मुझे इस बात का अफसोस है कि आज हम काउंटर सवाल पूछते हैं इनके मंत्री पुरी साहब को, लालपुरा साहब को, एक और हैं दिल्ली के, इनके ताज़ी कांग्रेस के गए हुए भाजपा में, और एक हमारे कांग्रेस पंजाब से आकर इधर मंत्री बने हुए हैं, कि जब अब आप काउंटर सवाल कर रहे हो, कभी आपने तब तो आवाज़ उठाई नहीं जब ये बीजेपी के लीडर हमारे किसान भाइयों की, उनकी दस्तार की वजह से, उनकी पगड़ी की वजह से जो इधर बॉर्डर्स पर बैठे हुए अपनी जेन्युइन डिमांड्स रख रहे थे, आप उनको खालिस्तानी बता रहे थे। और मैंने बोलते हुए तब भी कहा था प्राइम मिनिस्टर साहब से, प्राइम मिनिस्टर साहब जिस हिसाब का व्यवहार आपकी सरकार और आप कर रहे हैं, हमें तो कई दफ़ा ऐसे लगता है कि ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले जो अडोल्फ हिटलर ने जर्मनी में किया था, ऐसे हालात आपने पैदा कर दिए। इर्द गिर्द बार्ब्ड वायरिंग लगा दी, उनके टेलीफोन के कनेक्शंस काट दिए गए, ये उनका पानी का कनेक्शंस काट दिया गया। और ऐसे कई आपको पता है उसके बाद यूपी के एक इनके मिनिस्टर हैं जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे, उनके लड़के ने कैसे किसान अपनी डिमांड रख रहे थे और बहुत सारे उनमें से हमारे सिख भाई थे, कैसे जीप के नीचे रोन दिए, पाँच छः लोग मार दिए गए जी। और कितना लंबा अरसा हर पार्टी ने डिमांड रखी देश भर में कि आप मिनिस्टर से इस्तीफा दिलवाए, आपने कोई जवाब तक नहीं दिया। लास्ट मोमेंट तक उसको कंटिन्यू रखा आपके सामने जी। उसके बाद मैं बताना चाहता हूं, अब ऑफ लेट हमारे किसान भाई अब फिर आज से चार पाँच महीने पहले पंजाब के दिल्ली में अपनी बात एक दफ़ा फिर लाना चाहते थे, क्योंकि इन्होंने प्रॉमिस किया था। जब ये कानून इन्होंने वापस लिए थे तो इन्होंने चंद बातों का प्रॉमिस किया था। एक तो था कि हम एमएसपी देंगे, इसको लीगल गारंटी देंगे, और जिन लोगों ने दिल्ली में आठ नौ महीने एजिटेशन की है उन पर जो नेशनल हाईवेज़ पर और इंडियन रेलवेज़ पर जो केसेस बने हम वापस लेंगे। कुछ और बातें भी थी।
हरियाणा की गवर्नमेंट जो बीजेपी की खट्टर साहब की गवर्नमेंट, उन्होंने पाँच पाँच चार चार इंच के कील लगवा दिए वहां जी। आप मुझे बताओ कैसी ये डेमोक्रेसी है, ये आज़ादाना देश है, इसमें आप अपने किसानों को एक सेफ पैसे चाहते थे। हमारे किसान और कुछ नहीं थे कर रहे, वो बस इतना चाहते थे कि हम आकर इधर जैसे पहले आए हैं, हम दिल्ली में आकर जंतर मंतर पर बैठेंगे, अपनी आवाज़ रखेंगे। वहाँ मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ता है, हरियाणा की पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया, गोली भी बरसाई। एक नौजवान शुभकरण सिंह, 21 साल का नौजवान, फायर वेपन से वो मारा गया जी। 200 से ज्यादा किसान पटड़ हुए। और मैंने खुद as leader of the opposition एक पिल डाली हाई कोर्ट में, ऑनरेबल हाई कोर्ट ने उस पर फैसला करके जुडिशियल कमीशन बैठाया जी। तो ये जो वो बातें किसानों की रख रहे हैं, या सारे देश में कभी मणिपुर की बात कर रहे हैं, या आपके सामने ही है जम्मू कश्मीर की होंद को ख़त्म कर दिया जी, एक स्टेट थी, स्टेट को यूनियन टेरिटरी में बदल दिया। बात तो वो इतनी ही कर रहे हैं कि जहां डेमोक्रेसी खतरे में है, या कोई एथनिक ग्रुप्स बैठे हुए हैं, या दलित भाईचारा है, या ट्राइबल्स हैं, या मिनॉरिटीज़ हैं, उनके जहां भी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट नहीं किया जाएगा वो कांग्रेस करेगी और INDIA ब्लॉक करेगा। मैं इधर चन्नी जी हमारे भाई इधर बैठे हुए हैं, मैं आज क्योंकि ये मौका मिला है मैं बात ये करना चाहता हूँ। राहुल जी ने तो बस आइडेंटिटी की अभी बात ही की थी। पंजाब आप देखिए सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है देश की आज़ादी में, उसके बाद देश का पेट पालने में जय जवान और जय जवान जय किसान का नारा पंजाब लाल बहादुर शास्त्री जी का जो था वो सबसे ज़्यादा अगर उसका असर था पंजाब में था। अब देखिए हमारी स्टेट का पिछले ढाई तीन साल से लगातार इकोनॉमिक ब्लॉकेड है। हमारा सात हजार करोड़ रुपया सूबे का जो है वो रूरल डेवलपमेंट का फंड रोक रखा है। हजारों करोड़ रुपए के हेल्थ के जो हमारे पैसे हैं वो रोक रखे हैं, हजारों करोड़ रुपए के हमारे एजुकेशन के पैसे रोक रखे हैं। और जो पंजाब का ट्रेडिशनल ट्रेड रूट था, सिल्क रूट जिसको कहते हैं, आप जितनी भी बाहर से इन्वेडर्स आए हैं they always came via this land route. और आज पंजाब देखिए सारे जो जहां भी प्रफुल्लित सूबे हो रहे हैं उनके अपने पोर्ट्स हैं। पंजाब में कोई पोर्ट नहीं है, हमारे पास एक ड्राई पोर्ट ही है, वो अमृतसर है, गुरुओं की नगरी है। आपने दस साल से उसको भी बंद कर कर रखा हुआ है।
पंजाब को इकोनॉमिकली परेशान किया जा रहा है जी। तो ये सारी बातें जो हैं ये मैं सामने रखना चाहता हूँ। आप जो राहुल जी ने बात उठाई, चन्नी जी, वो देश के सामने मैं ये भी बात रखना चाहता हूँ। आज से 15-20 दिन पहले चार किसान लीडर तमिलनाडु में दिल्ली से फ्लाइट लेने के लिए टिकट्स हो चुकी थी, बोर्ड किया प्लेन। हमारे रिलीजियस सिंबल्स हैं, जैसे दस्तार है, हम पगड़ी जिसको कहते हैं, हमारा कड़ा है, ऐसे ही शॉर्ट कृपान हम ऊपर से डालते हैं। उन आदमियों को प्लेन में अभी तक कभी ये नहीं हुआ कि हिंदुस्तान में किसी ने फ्लाइट पर रिलीजियस हमारे सिंबल्स की वजह से उनको फ्लाइट से उतार दिया गया जी। किसानों की एक मीटिंग में आपने ये वाइडली रिपोर्टेड था सारे जी, दिल्ली के एयरपोर्ट से उनको नीचे उतार दिया गया जी। जहां तक मैं समझता हूं कि ये दिल्ली के लीडर ने जो राहुल जी को ये बात कही, उसका भी मैं समझता हूं हमारा डायरेक्ट चार्ज है कि ये बीजेपी की गवर्नमेंट ने जो उसने ये बात कही हम उसको कंडेम करते हैं, क्योंकि सिख परंपराओं के खिलाफ है ये बात। हमारे गुरुओं ने हमेशा सरबत के भले की बात की, मानस की जात सब एक ही पहचान वो। आप एक नौजवान लीडर को जो leader of the elected leader of the opposition है, विद कैबिनेट रैंक है, जितनी इनकी पार्टी के पास है उनसे चंद मेंबर कम है INDIA ब्लॉक में, आप उनको मारने की धमकी दे रहे हो, फिजिकली एलिमिनेट करने की धमकी दे रहे हो। और मैं समझता हूं कि ये उसकी जुबान से ये बीजेपी वालों ने ये इनडायरेक्ट थ्रेट जो है वो दिल्ली के लीडर से इनका दिलवाया हुआ है, ये हम कंडेम करते हैं। और ये भी बता देना चाहते हैं कि कांग्रेस और कांग्रेस की लीडरशिप और विशेष तौर राहुल गांधी जी इन बातों से डरने वाले नहीं हैं। उनकी जो ड्यूटी है, जो कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे हर वर्ग के लिए लड़ाई लड़नी है, मजबूती से वो लड़ेंगे। और सारा हमारा पंजाबी जगत जितना है और विशेष तौर स्टेट ऑफ पंजाब है, वो फर्मली राहुल जी के ये जो प्रिंसिपल्स हैं, उनकी जो सोच है, उसके साथ है। तो इसलिए मैं यही बात आज इन कहने आया हूं। और उसके साथ मैं और भी कहना चाहता हूं, ये अकेले चार आदमी नहीं है। इनकी member of parliament Kangana Ranaut आप देखिए, जैसी वो बातें करती है हमारी माताओं हमारे बहनों पर ये चार्ज लगा दिया किसान की मूवमेंटों में कि ये पैसे लेकर मूवमेंट में हिस्सा ले रही है। इससे ज्यादा शर्मनाक बात क्या होनी चाहिए। आज भी सब जब भी वो कोई बात करती हैं हमेशा कम्युनिटीज में डिफरेंसेस डालने की बात करती हैं। और बीजेपी वालों ने एक वार्निंग दी। वार्निंग इस ढंग की थी क्योंकि उनको पता था इलेक्शंस होने वाली हैं और इसका कहीं असर होगा। अपने आप को डिस्टेंस वे किया है, but they have taken no firm action against Kangana Ranaut. या तो पार्टी से निकालते, हम भी सहमत, आप उसकी विचारधारा से सहमत नहीं हो। आप ये दिल्ली का लीडर जो है आज के दिन तक क्या आपने कोई एक्शन उसके साथ, उसके खिलाफ लिया है? मुझे अफसोस है इन लोगों पर। और एक नया पंजाब का मिनिस्टर बना है जी, अभी वो तब्दील होकर गया है। मुझे तो हैरानी होती है। पीछे पीछे मैं भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पहले लोकसभा में था, फिर राज्यसभा में था। सबसे ज़्यादा अगर किसी को इज्जत मान राहुल जी देते थे तो उस नौजवान को देते थे जी। और आपने क्योंकि एक छोटी सी मिनिस्ट्री लेने के लिए आपने इतना बड़ा कदम उठा लिया, एक सारा परिवार जो एक नामी परिवार है उसको बदनाम करने की कोशिश की। तो इस बात पर मैं अपनी तरफ से, अपने मेरे बाद चन्नी जी अपनी बात भी रखेंगे। So we stand firmly with what Rahul ji has said. और मैं इनको बीजेपी वालों को इतनी बात कहूँगा, देश को एक रखने की कोशिश कीजिए। आप ऐसा आउट ऑफ कंटेक्स्ट बात निकालकर और ऐसा काम ना कीजिए जिससे हमारी बदनामी। तो मैं इतने कहना चाहता हूँ। अब चन्नी जी अपनी बात रखेंगे। Thank you.
आप सबका धन्यवाद। सरदार प्रताप सिंह बाजवा जी ने लगभग सारी बात रख दी है, फिर भी इन्होंने मुझे कहा है तो मैं इसमें कहना चाहता हूँ कि राहुल जी ने कहा क्या है। राहुल जी ने बोला है, एक सिख नौजवान को संबोधन करते हुए उन्होंने कहा, fight is about whether he है as a Sikh is going is going to be allowed to bear his turban in India, और he as a Sikh is going to be allowed to bear kara in India, और he as a Sikh is going to be allowed to go to Gurdwara in India. And thus that's what the fight is about. And not just for him, for all religions. उन्होंने चिंता जाहिर की है कि जिस तरीके से देश में दलित, एससी, एसटी, ओबीसी और मिनॉरिटीज़ को ट्रीट किया जा रहा है और जिस तरीके से इनके खिलाफ एक जहाज छेड़ा हुआ है बीजेपी ने हर तरीके से, आने वाले समय में ऐसा होगा या हो सकता है कि सिखों को टर्बन पहनने के की भी अनुमति ना हो, क्या वो होगी या नहीं होगी, ये चिंता जाहिर की है और ये एक वैलिड चिंता है। उन्होंने सिखी की बात की है, सिखों के हक में बात की है, हम उनकी सराहना करते हैं। और जिस तरीके से उन्होंने सिख धर्म के प्रति अपनी श्रद्धा दिखाई और श्री हरमंदर साहिब में जाकर सेवा भी की है, अक्सर जाते हैं, उससे सिख उनसे प्रभावित हैं। और ये जो जहाद अब जिस तरीके से बीजेपी इस उनकी जो स्टेटमेंट है इसको मिस इंटरप्रेट कर रही है, वो एक्चुअली क्या है, वो ये नहीं कह रहे हैं कि जी ये बाहर जाकर बोला है इसलिए बदनाम हो गए हम। एक्चुअली उनको तकलीफ ये है कि राहुल गांधी जी ने सिखों के हक में बोला है। तकलीफ ये है कि इन्होंने सिखों के हक में क्यों बोला, इसलिए लड़ाई दूसरी तरफ से बनाकर सिखों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और राहुल गांधी जी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। जो उन्होंने चिंता जाहिर की है वो जायज़ है और उसके बहुत सारे उदाहरण भी दिए जा सकते हैं मिनॉरिटीज़ में, दलितों में, एसटी ओबीसी में, कि किस तरीके से मौजूदा सरकार इनको दबा रही है और किस तरीके से इनके साथ व्यवहार किया जा रहा है। जो भी किसानी की बात करता है, जो पंजाब की बात करता है, जो सिखों की बात करता है, जो मिनॉरिटी की बात करता है, जो एससी एसटी की बात करता है, उसको या खालिस्तानी कहा जाता है या देश विरोधी कहा जाता है। ये कोई नई बात नहीं है। अगर राहुल जी ने कहा है तो पूरा पंजाबी लोग और हम सिख लोग उनके साथ हैं और हम उनकी सराहना करते हैं। He framed these issues as part of broader struggle for religious freedom in India. So Rahul ji ने जो बोला है हम उसके साथ हैं और बीजेपी सिखों की भावनाओं के साथ खेलना बंद करे। कुछ ऐसे सिख जो गद्दार तरीके से काम करते हैं बीजेपी में जाकर, उनको आगे खड़ा करके राहुल गांधी जी के जिस तरीके से खिलाफ बोला जा रहा है और धमकियां दी जा रही हैं और जान से मारने तक की धमकियां दी गई हैं, ये देश की डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए अच्छा नहीं है। किस तरफ बीजेपी सरकार देश को ले जा रही है, ये बीजेपी को सोचना पड़ेगा। और वो जो ये मरवाहा जैसे लोग हैं जिन्होंने उनको धमकियां दी हैं, उसी समय उन पे पर्चा हो जाना चाहिए था कि देश के अपोजिशन लीडर को किस तरीके से कि जी जो हाल तुम्हार, तुम्हारे पूर्वजों का हुआ तुम्हारा भी होगा। ये धमकियां जो दी गई हैं, इन पे उसी समय पर्चा हो जानी चाहिए था। और हम मांग भी करते हैं कि उन पे पर्चा हो। और ये जो सारा कुछ हो रहा है इलेक्शन को देखकर, जो मेन मुद्दे हैं उनसे ध्यान लोगों का भड़काने के लिए, उनकी इंटेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। मैं पूछना चाहता हूँ कि पंजाब एक खेती प्रधान सूबा है, बहुत तरीके से पंजाब को तहस, उस वहाँ की अर्थव्यवस्था तहस कर, तहस नहस करने के लिए किसानों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाती, उनके खिलाफ काले कानून लेकर आते हैं। इस बार भी ये झोने की फसल है पैडी, वहाँ आज तक शैलरों में चावल रुल रहा है, उठाया नहीं गया। हर शैलर वाले को एक से दस करोड़ रुपए तक का घाटा पड़ गया है। सरकार चाहती है कि पंजाब में खेती ना हो, इसलिए खेती वालों को हैरान किया जा रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है, उनके बिजनेस खराब किए जा रहे हैं, उनकी फसल उठाई नहीं जा रही। ये सारा कुछ पंजाब और पंजाबियत और सिखों को ख़त्म करने की एक बहुत बड़ी साजिश है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। और ये जो बीजेपी वाले कह रहे हैं कि जी बाहर जाकर बोले, प्रधानमंत्री जी बाहर जाकर क्या-क्या बोले, इसके भी ज़रा देख लें। चाइना में ये कहा था, अरे भगवान बचाए भाई, पता नहीं पिछले जन्म में क्या पाप किए थे कि INDIA में पैदा हो गए। ये मैंने नहीं बोला, ये बीजेपी के उस समय प्रधानमंत्री हैं जो आज, उन्होंने बोला हुआ था बाहर चाइना में जाके, चाइना भी बाहर का देश है, बात अंदर और बाहर की नहीं है। आज मीडिया इतना है कि आप यहाँ बात करो या बाहर बात करो, बात तो चारों तरफ फैलती। बात ये है कि उसका बात का मतलब क्या है। मतलब ये है कि आने वाले समय में मिनॉरिटीज़ को देखने के लिए भी Congress Party उनके साथ खड़ी है। और राहुल जी ने जो सिखों के हक में बात की है, सिख उससे आभारी है और हम उनके जो बयान है उसके साथ हैं। धन्यवाद।